कंप्यूटर सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं hardware और software के बारे में। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे hardware क्या होता है और उसका एग्जाम्पल, उसके बाद डिस्कस करेंगे software क्या होता है, software का भी एग्जाम्पल देखेंगे। बाद में देखेंगे कि क्या software बिना hardware के यूज़ किया जा सकता है या फिर बिना hardware के software हम चला सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद hardware और software का एक भी डाउट आपका नहीं बचेगा। एग्जाम में क्वेश्चन आता है इसका तो आपको सेम यही लिखना है जो मैंने लिखा है। देखो hardware सबसे पहले बता रहे, all physical parts of the computer system और everything that we can touch is called hardware. Computer system का वो सभी पार्ट्स, वो सभी फिजिकल पार्ट जिन्हें हम टच कर सकते हैं वो होते हैं hardware. जैसे एग्जांपल देख लो, कीबोर्ड, कीबोर्ड को तो हम टच करेंगे तभी तो इनपुट देंगे। माउस, मॉनिटर जहाँ से आउटपुट आता है उसे भी हम टच कर सकते हैं। सीपीयू, सीपीयू भी hardware का ही एग्जाम्पल है। तो ये सभी चीज़ें जिन्हें टच किया जा सकता है, फील किया जा सकता है, वो hardware है। अभी software क्या होता है आपके माइंड में ये भी आता होगा। तो देखो, software is a collection of data, data के कलेक्शन को ही software कहते हैं, और आप बोल सकते हैं set of instructions that is use to operate computer hardware and execute specific task. देखो software जो है कलेक्शन ऑफ डेटा या फिर सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है जिसे हम अपने सिस्टम में इंस्टॉल करते हैं किसी भी स्पेसिफिक टास्क को एग्जीक्यूट कराने के लिए। और इसका मेन क्या काम क्या होता है, computer hardware को ऑपरेट करना यानी चलाने में हेल्प करना, यही होता है software. अभी software का टाइप देखो, software का टाइप्स भी होता है, ठीक है। पहला होता है application software. Application software वो software होता है जो यूज़र के यूज़ के लिए बनाया जाता है, यानी हमारे लिए। जैसे M S Office, browser, browser में Google Chrome, Opera, Mozilla Firefox, ये सभी आते हैं, ठीक है। सेकंड होता है type system software. System software वो software होता है जो सिस्टम के लिए बनाया जाता है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम। तो गाइस ये हो गया software क्या होता है, software का टाइप्स और एग्जाम्पल। अभी आपको मैं ये बताता हूँ कि hardware और software में क्या रिलेशन है, क्या ये दोनों एक दूसरे के बिना रह सकते हैं, चलिए जानते हैं। अगर आपके पास सीपीयू है और मैं आपको software ना दूँ इस hardware में इंस्टॉल करने के लिए, जैसे ऑपरेटिंग system software होता है, तो अगर ऑपरेटिंग सिस्टम आपको ना दूँ तो क्या आप इस hardware को यूज़ कर सकते हो? नहीं कर सकते। ये एक डब्बे के बराबर है, कुछ नहीं कर सकता ये।
और मान लो आपके पास Software है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, एमएस ऑफिस है, ये सभी चीज़ें हैं आपके पास, लेकिन मैं आपको सीपीयू ना दूं, Hardware ना दूं, तो क्या आप इन Software को यूज़ कर सकते हो, इन्हें चला सकते हो? नहीं चला सकते। तो गाइस दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, एक दूसरे से रिलेट करती हैं। तो ये हो गया Hardware क्या होता है, software क्या होता है। एग्जाम्पल भी मैंने आपको बताया, जितने पॉइंट्स मैंने डिस्कस करे थे वो सभी आपको दिए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दो। इन दोनों के बारे में अगर डिफरेंस जानना हो तो ये वाला वीडियो क्लिक करो जो आपके स्क्रीन में आपको दिखता होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you friends.